नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है Bharat Dynamics Limited कंपनी की तरफ से official notification. Walk in interview direct रहेगा, जिसमें projector engineering, projector officer, projector diploma assistant के लिए, प्रोजेक्टर ट्रेड असिस्टेंट के लिए, प्रोजेक्टर असिस्टेंट के लिए बहुत सारी वैकेंसीज आपको अलग-अलग देखने को मिल जाएगी। तो हम डायरेक्ट करेंगे आईटीआई पास वालों के लिए, क्योंकि यहाँ पे आईटीआई वालों के लिए प्रोसीजर दे रखा है। वैसे तो ऑलरेडी डिप्लोमा के लिए भी वैकेंसीज है। बाकी हम बात करेंगे डायरेक्ट आपका इंटरव्यू कहाँ पे कितनी तारीख को रहने वाला है। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को ध्यानपूर्वक देख लीजिए। तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके जाना है और आईटीआई वालों के लिए यहाँ पे डिटेल से हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो BDL की तरफ से वैकेंसीज है, BDL हैदराबाद की तरफ से वैकेंसीज जारी की गई है, जिसमें आपको प्रोजेक्टर ट्रेड असिस्टेंट के लिए छः पोस्टें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे अलग-अलग ट्रेड वाइज यहाँ पे दे रखा है, आपको पढ़ लेना है कौन-कौन सी ट्रेड के लिए कितनी कितनी वैकेंसीज रखी गई है। रेडियो मैकेनिकल के लिए फाइव पोस्ट रखी गई है, प्रोजेक्टर असिस्टेंट फिटर के लिए यहाँ पे छः पोस्टें आपको देखने को मिल जाएगी, असिस्टेंट इलेक्ट्रॉनिक के लिए दो पोस्टें देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे इस जोन से टोटल उन्नीस पोस्टें हैं। आपको अठारह तारीख को सभी डॉक्यूमेंट के साथ यहाँ पे पहुँच जाना है। संडे को देख सकते हो अठारह फरवरी दो हज़ार चौबीस को Bharat Dynamics Limited company Kanchanbagh Hyderabad near by Maidani bus stand depot के अंदर आपको वहाँ पे पहुँच जाना है। यहाँ पे डायरेक्ट सभी डॉक्यूमेंट के साथ आपको पहुँचना है, डायरेक्ट आपका इंटरव्यू रहेगा। पहले आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा, पूरी डिटेल अच्छी तरह से बता दूंगा, वीडियो को ध्यानपूर्वक देख लीजिए। बात करते हैं यहाँ पे अगला बंगलुरु के लिए, जो बंगलुरु जोन के लिए है वो इसमें आपको असिस्टेंट प्रोजेक्टर असिस्टेंट फिटर के लिए दो पोस्टें रखी गई है। और इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हो फिटर के लिए विशाखापट्टनम के लिए वैकेंसीज है, विशाखापट्टनम यूनिट आंध्र प्रदेश से वैकेंसीज रिलीज की गई है, जिसमें आपको फिटर के लिए तीन पोस्टें हैं, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिशियन के लिए एक और इलेक्ट्रिशियन के लिए दो पोस्टें, टोटल छः पोस्टें रखी गई है। इसमें आपको पच्चीस फरवरी को इंटरव्यू के लिए जाना होगा। BDL Bharat Dynamics Limited company Visakha Visakhapatnam unit Andhra Pradesh के अंदर आपको यहाँ पे पहुंच जाना है। डायरेक्ट इंटरव्यू आपका वॉक इन इंटरव्यू रहेगा। बात करते हैं थर्ड नंबर यूनिट के अंदर जो पादानकुचूर के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा BDL के अंदर, जिसमें आपको फिटर के लिए कितनी कितनी पोस्टें रखी गई वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, यहाँ पे आपको बता ही देता हूँ मैं कितनी कितनी वैकेंसीज रखी गई है। इलेक्ट्रिक फिटर के लिए बीस पोस्टें रखी गई है। और इसके बाद बात करते हैं इलेक्ट्रिकल के लिए दो है, टर्नर के लिए चार है, मैकेनिकल के लिए पाँच पोस्ट रखी गई है, वेल्डर के लिए दो पोस्ट रखी गई है, इलेक्ट्रॉनिक पेंटर के लिए दो पोस्ट रखी गई है, कंप्यूटर्स के लिए तीन पोस्ट है, इलेक्ट्रीशियन के लिए सात पोस्ट है, वेलवेट के लिए चार पोस्ट है, डीजल मैकेनिकल के लिए दो पोस्टें रखी गई है, रेफरी एंड एयर कंडीशनर के लिए तीन पोस्टें रखी गई है, प्लम्बर के लिए एक पोस्ट है। टोटल पोस्टें यहाँ पे पचपन है और कुल पोस्टें हैं वो एटी थ्री पोस्ट रखी गई है। इनके प्रोजेक्ट लाइन के लिए जो, जो भी यूनिट के लिए ती, तीन सौ इकसठ पोस्टें हैं, लेकिन I T पास वालों के लिए तिरासी पोस्ट रखी गई है। यहाँ पे आपको बाईस तारीख को पहुँचना है। बाईस तारीख को यहाँ पे इंटरव्यू रहने वाला है। जो आपका यूनिट दे रखा है वो देख सकते हो BDL के अंदर डिफेंस जो टाउनशिप बनूर के अंदर आपको जाना होगा, जो T S near by Pattankurichi के अंदर, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पहुँचना है। अब बात करते हैं प्रोजेक्टर ट्रेड असिस्टेंट और ऑफिसर असिस्टेंट के लिए यहाँ पे टोटल वैकेंसी तिरासी बताई गई है। और कितनी कितनी कौन से कास्ट के लिए यहाँ पे वैकेंसी है, यू आर एल्स के लिए इकतालीस पोस्टें हैं, ई डब्ल्यू ए के लिए आठ पोस्टें हैं, ओ बी सी के लिए सोलह पोस्टें हैं, एस सी के लिए बारह पोस्टें हैं, एस टी के लिए छः पोस्टें रखी गई है। एज क्राइटेरिया की बात करते हैं तो 18 से 28 वर्ष रखी गई है। बाकी एज रिलैक्सेशन में आपको छूट भी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर्स देखने को मिल जाएगा, O B C E W D के लिए और जनरल के लिए फाइव ईयर थ्री ईयर्स का एज करेक्शन देखने को मिल जाएगा। बाकी आपकी एज की गणना है दो चौदह फरवरी दो हज़ार चौबीस से की जाएगी। तो यहाँ पे उन्होंने सारा का सारा प्रोसेस दे रखा है। अब अब हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन योग्यता। तो क्वालिफिकेशन I T I पास वालों के लिए यहाँ पे दे रखी है कि कौन सी पोस्ट के लिए क्या यहाँ पे आपके पास ट्रेड होना चाहिए और कौन सी ट्रेड्स के यहाँ पे कैंडिडेट जा सकते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज का I T I student है चाहे प्राइवेट कॉलेज का है, आप यहाँ पे fitter, electrician, electronic mechanic, turner, welder, electronic computers, wheelwright, diesel mechanical, refrigerator, air conditioner, plumber, radio mechanical के स्टूडेंट यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। आपका टेंथ बाद आईटीआई होना चाहिए। अब बात करते हैं एक्सपीरियंस, तो यहाँ पे देख सकते हो one years experience post qualification is qualification experience in the relative relative industrial आपका जो एक्सपीरियंस है वो वन ईयर्स का यहाँ पे रिलीज किया गया है। उनकी कंपनी की तरफ से एक साल का अनुभव भी आपके पास होना जरूरी है। अब इसका ऑफिशियल अप्लाई करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ पे क्लिक करके आप आवेदन कर सकते हो। BDL की तरफ से बहुत ही शानदार नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। बात करते हैं प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट और प्रोजेक्टर ऑफिसर असिस्टेंट के लिए फर्स्ट ईयर सैलरी आपकी तेईस हज़ार रहेगी, सेकेंड ईयर आपकी सैलरी बढ़ के चौबीस हज़ार पाँच सौ से छब्बीस हज़ार रुपये रहने वाली है। एक्सपीरियंस और एक बगैर एक्सपीरियंस के साथ फोर्थ ईयर का आपका रहने वाला है। यहाँ पे सेमेस्टर वाइज यानी फोर्थ ईयर्स का आपको जॉब देखने को मिल जाएगा, जिसमें सैलरी आपकी सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये रहने वाली है। लास्ट सैलरी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। बाकी अप्लाई करने का लिंक मैंने दे दिया है। बाकी यहाँ पे आपको आवेदन शुल्क है वो ऑनलाइन अप्लाई का दो सौ रुपये रखा गया है, ठीक है। दो सौ रुपये आप आवेदन शुल्क दे सकते हो। चौदह तारीख इसमें लास्ट डेट है, पाँच बजे तक आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे उन्होंने साफ तौर पे दे रखा है कि फोर्थ ईयर्स का आपका रेगुलेशन प्रोजेक्ट काम रहने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड, तो इच्छुक कैंडिडेट है वो यहाँ पे Bharat Dynamics Limited कंपनी में अप्लाई करना चाहता है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। चौबीस तारीख यानी आज की ही डेट से अप्लाई है, साढ़े पाँच बजे से अप्लाई करना स्टार्ट होगा और लास्ट तारीख है वो चौदह फरवरी रखी गई है। देन वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करना नहीं भूले। चलिए मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।